मरकुस रचित सुसमचार पहला अध्याय परमेश्वर के पुत्र ईश्यु मसी के सुसमचार के आरम जैसे यशाया भश्दक्ता की पुस्तक में लिखा है कि देख मैं अपने दूद को तेरे आगे भेशता हूँ जो तेरे लिए मार्ग सुधारेगा जंगल में एक पुकारने वाले का शब्द सुनाई दे रहा है कि प्रभु का मार्ग तयार करो और उसकी सड़कें सीधी करो युहना आया जो जंगल में बब्तिस्मा देता और पापों की ख्षमा के लिए मन फिराओ के बब्तिस्मा का प्रचार करता था और सारे यहुदिया देश के और यरुशलेम के सब रहने वाले निकल कर उसके पास गए और अपने पापों को मान कर यर्दन नदी में उससे बब्तिस्मा लिया युहना उट के रोम कवस्तर पहने और अपनी कमर में चमले का पटका बांधे रहता था और टिड्डियां और बन मधू खाया करता था और यह परचार करता था कि मेरे बाद वे आने वाला है जो मुझ से शक्तिमान है मैं इस योग्य नहीं कि जुक कर उसके जूतों का बंद खोनू मैंने तो तुम्हें पानी से बप्तिस्मा दिया है पर वह तुम्हें पवित्रात्मा से बप्तिस्मा देगा उन दिनों में इशु ने गलील के नासरत से आकर यर्दन में युहन्ना से बप्तिस्मा लिया और जब वे पानी से निकल कर उपर आया तो तुरंत उसने आकाश को खुलते और आत्मा को कबूतर की नाई अपने उपर उतरते देखा और यह आकाश वानी हुई कि तु मेरा प्रिय पुत्र है तुझ से मैं प्रसन हूँ तब आत्मा ने तुरंत उसको जंगल की और भेजा और जंगल में चालीस दिन तक शेतान ने उसकी परिक्षा की और वे बन पश्वों के साथ रहा और स्वर्ग दूत उसकी सेवा करते रहे यहना के पकड़वाय जाने के बाद ईशु ने गलील में आकर परमेश्वर के राज का सुसमचार परचार किया और कहा समय पूरा हुआ है और परमेश्वर का राज निकट आ गया है मन फिराओ और सुसमचार पर विश्वास करो गलील की जील के किनारे किनारे जाते हुए उसने शमाउन और उसके भाई अंद्रियास को जील में जाल डालते देखा क्योंकि वे मचवे थे और ईशु ने उनसे कहा मेरे पीछे चले आओ मैं तुमको मनुश्यों के मचवे बनाऊंगा वे तुरंट जालों को छोड़कर उसके पीछे हो लिये और कुछ आगे बढ़कर उसने जब्दी के पुत्र याकुब और उसके भाई युहनन को नाओ पर जालों को सुधारते देखा उसने तुरंट उन्हें बुलाया और वे अपने पिता जब्दी को मजदूरों के साथ नाओ पर छोड़कर उसके पीछे चले गए और वे कफर नहुम में आए और वे तुरंट सब्द के दिन सभा के घर में जाकर उपदेश करने लगा और लोग उसके उपदेश से चकित हुए क्योंकि मैं उन्हें शास्त्रियों की नाई नहीं परंतु अधिकारी की नाई इसी समय उनकी सभा के घर में एक मनुष्य था जिसमें एक अशुध आत्मा थी उसने चिला कर कहा हे इशु नास्री हमें तुझ से क्या काम क्या तु हमें नाश करने आया है मैं तुझे जानता हूँ तु कौन है परमेश्वर का पवित्र जन इशु ने उसे डाट कर कहा च उसमें से निकल जा, तब अशुद आत्मा उसको मरोड कर और बड़े शब्द से चला कर उसमें से निकल गई, इस पर सब लोग आश्चर्य करते हुए आपस में वाद विवाद करने लगे, कि यह क्या बात है, यह तो कोई नया उपदेश है, वे अधिकार के साथ अशुद आ कालाय में से निकल कर, याकूब और यहुन्ना के साथ शमॉन और अंद्रियास के घर आया, और शमॉन की सास ज्वर से पीडित थी और उन्होंने तुरंट उसके विश्य में उससे कहा, तब उसने पास जाकर उसका हाथ पकड़ के उसे उठाया, और उसका ज्वर उस पर से और वह उनकी सेवा टहल करने लगी, संध्या के समय जब सूरी डूब गया तो लोग सब बिमारों को और उन्हें जिन में दुश्टात्माए थी उसके पास लाए, और सारा नगर द्वार पर इखटा हुआ, और उसने भहुतों को जो नाना प्रकार की बिमारियों से दुख पहले वह उठकर निकला और एक जंगली स्थान में गया और वहां प्रार्तना करने लगा, तब शमान और उसके साथ ही उसकी खोज में गए, जब वह मिला तो उससे कहा कि सब लोग तुझे ढून रहे हैं, उसने उनसे कहा आओ, हम और कहीं आसपास की बस्तियों में जाएं कि मैं वहां भी प्रचार करो, क्योंकि मैं इसलिए निकला हूँ, सो मैं सारे गलील में उनकी सभाओं में जा जाकर प्रचार करता और दुष्टात्माओं को निकालता रहा, और एक कोड़ी ने उसके पास आकर उससे बिंती की, और उसके सामने घुटने टेक कर उससे कहा, यदि तू चाहे, तो मुझे शुध कर सकता है, उसने उस पर तरस खाकर हाथ बढ़ाया, और उसे छू कर कहा, मैं चाहता हूँ, तू शुध हो जा, और तुरंत उसका कोड़ जाता रहा, और वह शुध हो गया, तब उसने उसे चिता कर तुरंत विदा किया, और उससे कहा, देख किसी से कुछ मत कहना परंतु जाकर अपने आपको याजक को दिखा और अपने शुध होने की विश्य में जो कुछ मुसा ने ठहराया है उसे भेट चड़ा कि उन पर गवाही हो परंतु वे बाहर जाकर इस बात को बहुत प्रचार करने और यहां तक फ्यलाने लगा कि इश्यू फिर खुलम खुला नगर में न जा सका परंतु बाहर जंगली स्थानों में रहा और चहुँ और से लोग उसके पास आते रहे मरकुस प्रचित सुसमचार कई दिन के बाद वे फिर कफर नहूम में आया और सुना गया कि वे घर में है फिर इतने लोग खटे हुए कि द्वार के पास भी जगह नहीं मिली और वे उन्हें वचल सुना रहा था और लोग एक जोले के मारे हुए को चार मनुष्यों से उठवा कर उसके पास ले आये परंतु जब वे भीड के कारण उसके निकट न पहुँच सके तो उन्होंने उस छत को जिसके नीचे वैथा खोल दिया और जब उसे उधेर चुके तो उस खाट को जिस पर जोले का मारा हुआ पड़ा था लटका दिया इश्यों ने उनका विश्वास देखकर उस जोले के मारे हुए से कहा हे पुत्र तेरे पाप ख्षमा हुए तब कई एक शास्त्री जो वहां बैटे थे अपने अपने मन में विचार करने लगे कि यह मनुष क्यों ऐसा कहता है यह तो परमेश्वर की निंदा करता है परमेश्वर को छोड़ और कौन पाप ख्षमा कर सकता है यिश्व ने तुरंट अपनी आत्मा में जान लिया कि वे अपने अपने मन में ऐसा विचार कर रहे हैं और उन से कहा तुम अपने अपने मन में हैं विचार क्यों कर रहे हो सहच क्या है क्या जोले के मारे से यह कहना कि तेरे पाप ख्षमा हुए या यह कहना कि उठ अपनी खाट उठाकर चल फिर परन्तु जिस से तुम जान लो कि मनुश के पुत्र को प्रत्वी पर पापशमा करने का भी अधिकार है उसने उस जोले के मारे वे से कहा मैं तुझ से कहता हूँ उठ अपनी खाट उठाकर अपने घर चला जा और वे उठा और तुरंद खाट उठाकर और सब के सामने से निकल कर चला गया इस पर सब चकित हुए और परमेश्वर की बढाई करके कहने लगे कि हमने ऐसा कभी नहीं देखा वे फिर निकल कर जील के किनारे गया और सारी भीड उसके पास आई और वे उन्हें उपदेश्ट देने लगा जाते हुए उसने हलफई के पुत्र लेवी को चुंगी की चौकी पर बैठे देखा और उससे कहा मेरे पीछे हो ले और वे उठकर उसके पीछे हो लिया और वे उसके घर में भोजन करने बैठा और बहुत से चुंगी लेने वाले और पापी ईश्व और उसके चेलों के साथ भोजन करने बैठे क्योंकि वे बहुत से थे और उसके पीछे हो लिये थे और शास्त्रियों और फरीसियों ने यह देखकर कि वह तो पापियों और चुंगी लेने वालों के साथ भोजन कर रहा है उसके चेलों से कहा वह तो चुंगी लेने वालों और पापियों के साथ खाता पीता है ईशु ने यह सुनकर उनसे कहा भले चंगों को वैद्ध की आव उप्वास करते थे, सो उन्होंने आकर उससे यह कहा कि योहनना के चेले और फरीसियों के चेले क्यों उप्वास रखते हैं, परंतु तेरे चेले उप्वास नहीं रखते। पैबंद पुराने पहिरावन पर कोई नहीं लगाता, नहीं तो वे पैबंद उसमें से कुछ खीच लेगा, अर्थात नया पुराने से और वे और फट जाएगा, नहीं दाकरस को पुरानी मश्कों में कोई नहीं रखता, नहीं तो दाकरस मश्कों को फार देगा, और दाकरस और मश्के दोनों नश्ठ हो जाएंगी परन्तु दाख का नया रस नई मश्कों में भरा जाता है और ऐसा हुआ कि वह सब्त के दिन खेतों में से होकर जा रहा था और उसके चेले चलते हुए बालें तोड़ने लगे तब फरीसियों ने उससे कहा देख ये सब्त के दिन वह काम क्यों करते हैं जो उचित नहीं उसने उनसे कहा क्या तुमने कभी नहीं पढ़ा कि जब दाउद को आवशकता हुई और जब वह और उसके साथ ही भूके हुए तब उसने क्या किया था उसने क्यों कर अभियातार महयाजक के समय परमेश्वर के भवन में जाक कर भेट की रोटियां खाई जिसका खाना याजकों को छोड़ और किसी को भी उचित नहीं और अपने साथियों को भी दी और उसने उनसे कहा सब्त का दिन मनुष्य के लिए बनाया गया है ना कि मनुष्य सब्त के दिन के लिए इसलिए मनुष्य का पुत्र सब्त के दिन का भी स्वामी है मरकुस प्रचित सुसमचार तीसरा अध्याय और वे आराध नालाय में फिर गया और वहाँ एक मनुष्य था जिसका हाथ सूख गया था और वे उस पर दोश लगाने के लिए उसकी घात में लगे हुए थे कि देखें वे सब्त के दिन में उसे चंगा करता है कि नहीं उसने सूखे हाथ वाले मनुष्य से कहा बीच में खड़ा हो और उनसे कहा क्या सब्त के दिन भला करना उचित है या बुरा करना प्रान को बचाना या मारना पर वे चुप रहे और उसने उनके मन की कटवरता से उदास होकर उनको क्रोध से चारों ओर देखा और उस मनुष्टे कहा अपना हाथ बढ़ा उसने बढ़ाया और उसका हाथ अच्छा हो गया तब फरीसी बाहर जाकर तुरंद हिरदियों के साथ उसके विरोध में सम्मती करने लगे कि उसे किस प्रकार नाश करें और ईश्यू अपने चेलों के साथ जील की ओर चला गया और कलील से एक बड़ी भीड उसके पीछे हो लिए और यहुदिया और यरुशलेम और इदूमिया से और यर्दन के पार और सूर और सैदा के आसपास से एक बड़ी भीड यह सुनकर कि वह कैसे अचम्भे के काम करता है उसके पास आई और उसने अपने चेलों से कहा भीड के कारण एक छोटी नाव मेरे लिए तयार रहे ताकि वे मुझे दबा न सके क्योंकि उसने बहुतों को चंगा किया था इसलिए जितने लोग रोग से ग्रसित थे उसे छूने के लिए उस पर गिरे पड़ते थे और उशुद आत्माएं भी जब उसे देखती थी तो उसके आगे गिर पड़ती थी और चिला कर कहती थी कि तू परमेश्वर का पुत्र है और उसने उन्हें बहुत चिताया कि मुझे प्रगट न करना फिर वे पहार पर चढ़ गया और जिन्हें वे चायता था उन्हें अपने पास गुलाया और वे उसके पास चले आए तब उसने बारह पुर्षों को नियुक्त किया कि वे उसके साथ साथ रहे और वे उन्हें भेजे कि पचार करे और दुष्टात्माओं को निकालने का अधिकार रखे और वे ये हैं शमौन जिसका नाम उसने पत्रस रखा और जबदी का पुत्र याकूब और याकूब का भाई युहन्ना जिसका नाम उसने गुवन अर्गिस अर्थात गरजन के पुत्र रखा और अंद्रियास और फिलिपुस और बरतुलमै और मत्ती और थोमा और हलफई का पुत्र याकूब और तद्दी और शमौन कनानी और यहुदा इसकरियोती जिसने उसे पकडवा भी दिया और वे घर में आया और ऐसी भीड इखटी हो गई कि वे रोटी भी नखा सके जब उसके कुटुम्यों ने यह सुना तो उसे पकड़ने के लिए निकले क्योंकि कहते थे कि उसका चित ठिकाने नहीं है और शास्त्री जो यरुशलेम से आये थे यह कहते थे कि उसमें शैतान है और यह भी कि वे दुश्टात्माओं के सरदार के साहता से दुश्टात्माओं को निकालता है और वे उन्हें पास बुलाकर उनसे द्रश्टान्तों में कहने लगा शैतान, क्योकर शैतान को निकाल सकता है और यदि किसी राज में फूट पड़े तो वे राज क्योकर स्थिर रह सकता है और यदि किसी घर में फूट पड़े तो वे घर क्योकर स्थिर रह सकेगा और यदी शैतान अपना ही विरोधी होकर अपने में फूट डाले तो वे क्योकर बना रहा सकता है उसका तो अंती ही हो जाता है किम्तु कोई मनुष्य किसी बलवंद के घर में घुसकर उसका माल लूट नहीं सकता जब तक कि वे पहले उस बलवंद को न बांध ले और तब उसके घर को लूट लेगा मैं तुम से सच कहता हूँ कि मनुष्यों की संतान के सब बाप और निंदा जो वे करते हैं क्षमा की जाएगी परन्तु जो कोई पवित्रात्मा के विरुद निंदा करें वे कभी भी ख्षमा न किया जाएगा परन वे अनन्द पाप का अपराधी ठहरता है क्योंकि वे यह कहते थे कि उसमें अशुद आत्मा है और उसकी माता और उसके भाई आये और बाहर खड़े होकर उससे बुलवा भेजा और भीर उसके आसपास बैटी थी और उन्होंने उससे कहा देख तेरी माता और तेरे भाई बाहर तुझे तूडते हैं उसने उन्हें उत्तर दिया कि मेरी माता और मेरे भाई कौन हैं और उन पर जो उसके आसपास बैटे थे द्रश्टी करके कहा देखो मेरी माता और मेरे भाई ये हैं क्योंकि जो कोई परमेश्व के इक्षा पर चले वही मेरा भाई और बहिन और माता हैं मरकुस रचित सुसमचार चौथा अध्याय वे फिर जील के किनारे उपदेश देने लगा और एक ऐसी बड़ी भीड उसके पास इखटी हो गई कि वे जील में एक नाव पर चड़कर बैठ गया और सारी भीड भूमी पर जील के किनारे खड़ी रही और वे उन्हें द्रश्टानतों में बहुत सी बातें सिखाने लगा और अपने उपदेश में उनसे कहा सुनो एक बोने वाला बीज बोने के लिए निकला और बोते समय कुछ तो मार्ग के किनारे गिरा और पक्षियों ने आकर उसे चुग लिया और कुछ पत्रीली भूमी पर गिरा जहां उसको बहुत मिट्टी न मिली और गहरी मिट्टी न मिलने के कारण जल्द गुगाया और जब सूरे निकला तो जल गिया और जड़ ना पकड़ने के कारण सूख किया और कुछ तो ज़ाडियों में गिरा और जाडियों ने बढ़कर उसे दबा लिया और वे फल न लाया परंति कुछ अच्छी भूमी पर गिरा और वे उगा और बढ़कर फलवन्त हुआ और कोई तीस गुणा कोई साथ गुणा और कोई सौ गुणा फल लाया और उसने कहा जिसके पास सुनने के लिए कान हो वे जब वे अकेला रह गया तो उसके साथियों ने उन बारह समेत उससे इन द्रश्टान्तों के विशे में पूछा उसने उनसे कहा तुमको तो परमेश्वर के राज्य के भेद की समझ दी गई है परंतु बाहरवालों के लिए सब बाते द्रश्टान्तों में होती हैं कि वे फिरें औख शमा किये जाएं। फिर उसने उन से कहा क्या तुम यह द्रश्टान्त नहीं समझते। तो फिर और सब दस्टान्तों को क्यों कर समझोगे। बोने वाला वचन बोता है। जो मारकिक किनारे हैं जहां वचन बोया जाता है। ये वे हैं कि जब उन्होंने सुना तो शेतान तुरंत आकर वचन को जो उनमें बोया गया था उठा ले जाता है और वैसे ही जो पत्रिली भूमी पर बोय जाते हैं ये वे हैं कि जो वचन को सुनकर तुरंत आनन से ग्रहन कर लेते हैं परंतु अपने भीतर जड़ न रखने के कारण वे थोड़े ही दिनों के लिए रहते हैं। इसके बाद जब वचन के कारण उन पर कलेश या उपद्र होता है तो वे तुरंत ठोकर खाते हैं। और जो जड़ियों में बोए गए ये वे हैं जिनोंने वचन सुना और संसार की चिंता और धन का धोका और और वस्तुओं का लोब उन में समा कर वचन को दबा दिता है और वे निश्भल रह जाता है। और जो अच्छी भूमी में बोए गए ये वे हैं जो वचन सुनकर ग्रहन करते और फल लाते हैं कोई तीस गुणा कोई साथ गुणा और कोई सो गुणा और उसने उन से कहा क्या दिये को इसले लाते हैं कि पैमाने या खाट के नीचे रखा जाए। यदि किसी के सुनने के कान हो तो सुन ले। फिर उसने उन से कहा चौकस रहो कि क्या सुनते हो जिस नाप से तुम नापते हो उसी से तुम्हारे लिए भी नापा जाएगा और तुम को अधिक दिया जाएगा क्योंकि जिस के पास है उसको दिया जाएगा परंतो जिस के पा और रात को सोए और दिन को जागे और वे बीच ऐसे उगे और ऐसे बढ़े कि वे न जाने प्रत्वी आप से आप फलाती है पहले अंकुर तब बाल और तब बालों में तयार दाना परन्तु जब दाना पक जाता है तब वे तुरंथ हसिया लगाता है क्योंकि कटनी आप हुची है फिर उसने कहा हम परमेश्वर के राज की उपमा किस से दें और किस द्रस्तान से उसका वरणन करें वे राई के दाने के समान है कि जब भूमी में बोया जाता है तो भूमी के सब बीजों से छोटा होता है परन्तु जब बोया गया तो उपकर सब साथ पात से बड़ा हो जाता है और उसकी ऐसी बड़ी डालिया निकलती हैं कि अकाश के पक्षी उसकी छाया में बसेरा कर सकते हैं और वे उन्हें इस प्रकार के बहुत से दृष्टांत दे दे कर उनकी समझ के अनुसार वचन सुनाता था और बिना दृष्टांत कहे उनसे कुछ भी नहीं कहता था परन्तु एकांत में वे अपने निचेलों को सब बातों का अर्थ बताता था उसी दिन जब सांज हुई तो उसने उनसे कहा आओ हम पार चले और वे भीड को छोड़ कर जैसा वे था वैसे ही उसे नाव पर साथ ले चले और उसके साथ और भी नावे थी तब बड़ी आंधी आई और लहरे नाव पर यहां तक लगी कि वे अब पानी से भरी जाती थी और वे आप पिछले भाग में गद्धी पर सो रहा था तब उन्होंने उसे जगा कर उससे का हे गुरू क्या तुझे चिंता नहीं कि हम नाशुए जाते हैं तब उसने उटकर आंधी को डाटा और पानी से कहा शांत रहे थम जा और आंधी थम गई और बड़ा चैन हो गया और उनसे कहा तुम क्यों डरते हो क्या तुम्हें अब तक विश्वास नहीं और वे बहुत ही डर गए और आपस में बोले यह कौन है कि आंधी और पानी भी उसकी आग्या मानते हैं मरकुस रजित सुसमचार पांचवा अध्याय और वे जील के पास गिरा सेनियों के देश में पहुँचे और जब वे नाव पर से उत्रा तो तुरंत एक मनुष जिसमें अशुद आत्मा थी कब्रों से निकल कर उसे मिला वे कब्रों में रहा करता था और कोई उसे सांकलों से भी न बांध सकता था क्योंकि वे बार बार बेडियों और सांकलों से बांधा गया था पर उसने सांकलों को तोड़ दिया और बेडियों के टुकले टुकले कर दिये थे और कोई उसे वश में नहीं कर सकता था वह लगाता रात दिन कबरों और पहालों में चिलाता और अपने को पत्थरों से घायल करता था वह ईशु को दूर ही से देखकर दोड़ा और उसे प्रणाम किया और उचे शब्द से चिला कर कहा हे ईशु परम प्रधान परमेश्वर के पुत्र मुझे तुझ से क्या काम मैं तुझे परमेश्वर की शपत देता हूँ कि मुझे प्योड़ा ना दे क्योंकि उसने उससे कहा था कि हे अशुद आत्मा इस मनुश में से निकल आ उसने उससे पूछा तेरा क्या नाम है उसने उससे कहा मेरा नाम सेना है क्योंकि हम बहुत हैं और उसने उससे बहुत बिंती की कि हमें इस देश से बाहर न भेज वहाँ पहाड पर सोरों का एक बड़ा जुंड चर रहा था और उन्होंने उससे बिंती करके कहा कि हमें उन सोरों में भेज़ दे कि हम उनके भीतर जाएं तो उसने उन्हें आग्या दी और अशुद आत्मा निकल कर सोरों के भीतर पैट गई और जुंड जो कोई दो हजार का था कडाले पर से छपट कर जील में जा पड़ा और डूब मरा और उनके चरवाहों ने भाग कर नगर और गाओं में समचार सुनाया और जो हुआ था लोग उसे देखने आए और इशु के पास आकर वे उसको जिसमें दुष्टात्माई थी और था जिसमें सेना समाई थी कपड़े पहने और सचेत बैठे देखकर डर गए और देखने वालों ने उसका जिसमें दुष्टात्माई थी और सुवरों का पूरा हाल उनको कह सुनाया और वे उससे बिंती करके कहने लगे कि हमारे सिवानों से चला जा और जब वे नाव पर चढ़ने लगा तो वे जिसमें पहले दुष्टात्माई थी उससे बिंती करने लगा कि मुझे अपने साथ रहने दे परन्तु उसने उसे आग्या न दी और उससे कहा अपने घर जाकर अपने लोगों को बता कि तुझ पर दया करके प्रभू ने तेरे लिए कैसे बड़े काम किये हैं वे जाकर दिख पुलिस में इस बात का प्रचार करने लगा कि ईश्व ने मेरे लिए कैसे बड़े काम किये और सब अचंभा करते थे जब ईशु फिर नाव से पार गया तो एक बड़ी भीड उसके पास इखटी हो गई और वै जील की किनारे था और याईर नाम अरादनालाए के सरदारों में से एक आया और उसे देखकर उसके पाओं पर गिरा और उसने यह कहकर बहुत बिंती की कि मेरी छोटी बेटी मरने प पड़ते थे और एक स्त्वी जिसको बारह वर्ष से लोहु बहने का रोग था और जिसने बहुत वैदियों से बड़ा दुप ठाया और अपना सब माल व्याय करने पर भी कुछ लाभ न उठाया था परन्तु और भी रोगी हो गई थी येश्यू की चर्चा सुनकर भीड मे उसके पीछे से आई और उसके वस्तर को छू लिया क्योंकि वह कहती थी यदि मैं उसके वस्तर ही को छू लूंगी तो चंगी हो जाऊंगी और तुरंत उसका लोहु बहना बंद हो गया और उसने अपनी देह में जान लिया कि मैं उस बिमारी से अच्छी हो गई येश्यू उसकी चेला ने उससे कहा तू देखता है कि भीड तुझ पर गिरी पड़ती है और तू कहता है कि किसने मुझे चुआ तब उसने उसे देखने के लिए जिसने यह काम किया था चारों और द्रश्टी की तब वैस्तरी है जानकर कि मेरी कैसी भलाई हुई है डरती और कापती और उसके पाउं पर गिरकर उससे सब हाल चाल सच सच कह दिया उसने उससे कहा पुतरी तेरे विश्वास ने तुझे चंगा किया है कुशल से जा और अपनी इस बिमारी से बची रहे वै यह कही रहा था कि अरादनालाय के सरदार के घर से लोगों ने आकर कहा कि तेरी अब गुरू को क्यों दुख देता है जो बात वे कह रहे थे उसको इश्व ने अनसुनी करके अरादनालाय के सरदार से कहा मत डर केवल विश्वास रख और उसने पतरस और याकूब और याकूब के भाई यहनना को छोड़ और किसी को अपने साथ आने न दिया और अराद अला मचाते और रोते हो लड़की मरी नहीं परन्तु सो रही है वे उसकी हसी करने लगे परन्तु उसने सब को निकाल कर लड़की के मात पिता और अपने साथियों को लेकर भीतर जहां लड़की पड़ी थी गया और लड़की का हाथ पकड़कर उससे कहा तलीता कूमी जिस कि वे बारा वर्ष की थी और इस पर लोग बहुत चकित हो गए फिर उसने उन्हें चिता कर आग्या दी कि यह बात कोई जाने न पाए और कहा कि उसे कुछ खाने को दिया जाए मरकुस रचित सुसमचार छटवा अध्याय वहां से निकल कर वे अपने देश में आया और उसके चेले उसके पीछे हो लिये सब्द के दिन वे आराद नालाय में उबदेश करने लगा और बहुत लोग सुनकर चकित हुए और कहने लगे इसको ये बाते कहां से आ गई और ये कौन सा ग्यान है जो उसको दिया गया है और कैसे सामर्थ की काम इसके हाथों से प्रगट होते हैं क्या ये वही बढ़ ही नहीं जो मर्यम का पुत्र और याकूब और योसेस और यहूदा और शमौन का भाई है और क्या उसकी बहने यहां हमारे बीच में नहीं रहती इसलिए उन्होंने उसके विशे में ठोकर खाई ये शुन ने उनसे कहा कि भविश गटा अपने उन्हें चंगा किया और उसने उनके अविश्वास पर आश्यर किया और चारों और के गाउं में उपदेश करता फिरा और वैं बारहों को अपने पास बुला कर उन्हें दो-दो करके भीजने लगा और उन्हें अशुद आत्माओं पर अधिकार दिया और उसने उन्हें आ जहां कहीं तुम किसी घर में उत्रो तो जब तक वहां से विदा ना हो तब तक उसी में धहरे रहो जिस ठान के लोग तुमें ग्रहन न करें और तुम्हारी न सुने वहां से चलते ही अपने तलवों की धूर छार डालो कि उन पर गवाही हो और उन्होंने जाकर प्रचार किया कि मन फिराओ और बहुत तेरे दुष्टात्माओं को निकाला और बहुत बिमारों पर तेल मल कर उन्हें चंगा किया और हेरोदेश राजा ने उसकी चर्चा सुनी क्योंकि उसका नाम फैल गया था और उससे कहा कि योहनना बतिस्मा देने वाला मरे हुओं में से जी उठा है इसलिए उससे ये सामर्थ के काम प्रगट होते हैं और औरों ने कहा यह एलिया है परंतु औरों ने कहा भविश्व द्वक्ता या भविश्व द्वक्ताओं में से किसी एक के समान है हेरोदेश ने यह सुनकर कहा जिस यहनना का सिर मैंने कटवाया था वह जी उठा है क्योंकि हेरोदेश ने आप अपने भाई फिलिप्पुस की पत्नी हेरोदियास के कारण जिस से उसने बिहा किया था हेरोदियास उससे बैर रखती थी और वह यह चायती थी कि उससे मरवा डाले परंतु ऐसा ना हो सका क्योंकि हेरोदेश यहनना को धर्मी और पवित्र पुरुष जानकर उससे डढ़ता था और उससे बचाय रखता था और उसकी सुनकर बहुत खबराता था पर आनंद से और ठीक अवसर पर जब हिरोदेश ने अपने जन्द दिन में अपने प्रथानों और अपने सेना पतियों और गलील के बड़े लोगों के लिए जेवनार की और उसी हिरुदियास की बेटी भीतर आई और नाच कर हिरुदेश को और उसके साथ बैठने वालों को प्रसंद किया तब राजा ने लड़की से कहा तु जो चाहे मुझसे मांग मैं तुझे दूँगा और उससे शपत खाई कि मैं अपने आधे राज्य तक जो कुछ तू मुझसे मांगेगी मैं तुझे दूँगा उसने बाहर जाकर अपनी माता से पोचा कि मैं क्या मांगू वह बोली युहना बब्तिस्मा देने वाले का सिर वह तुरंद राजा के पास फितर आई और उससे बिंती की मैं चाहती हूँ कि तू अभी युहना बब्तिस्मा देने वाले का सिर एक ठाल में मुझे मंगवा दे तब राजा बहुत उदास हुआ परंतु अपनी शपत के कारण और साथ बैठने वालों के कारण उससे डालना न चाहा और राजा ने तुरंद एक सिपाही को आग्या दे कर भेजा कि उसका सिर काट लाए उसने जिल खाने में जाकर उसका सिर काटा और एक ठाल में रखकर और लड़की को दिया और लड़की ने अपनी मां को दिया यह सुनकर उसके चेले आए और उसकी लोध को उठा कर कबर में रखा रेरितों ने इशु के पास इखटे होकर जो कुछ उन्होंने किया और सिखाया था सब उसको बता दिया उसने उनसे कहा तुम आप अलग किसी सुनसान जगह में अलग चले गए और बहुतों ने उन्हें जाते देखकर पहचान गिया और सब नगरों से इखटे होकर वहां पैदल दोड़े और उनसे पहले जा पहुँचे उसने निकल कर बड़ी भीड देखी और उन पर तरस खाया क्योंकि वे उन भेडों के समान थे जिनका कोई रखवाला ना हो और वे उन्हें बहुत सी बातें सिखाने लगा जब दिन बहुत ठल गया तो उसके चेले उसके पास आकर कहने लगे यह सुनसान जगह है और दिन बहुत ठल गया है उन्हें विदा कर कि चारों और के गाउं और बस्तियों में जाकर अपने लि देखिलाएं, उसने उनसे कहा、 जाकर देखो तुम्हारे पास कितनी रोटियां हैं। उन्होंने मालूम करके कहा, पांच और दो मछली भी। और वे दो मचलियां भी उन सब में बाढ़ दी और सब खाकर तुरुप्त हो गए और उन्होंने टुकलों से बारह टोकरियां भर कर उठाई और कुछ मचलियों से भी जिन्होंने रोटियां खाई वे पाँच हजार पुरुष थे तब उसमें तुरंत अपने चेलों को बर्बस नाओ पर चढ़ाया कि वे उस से पहले उस पार पैतसेदा को चले जाएं जब तक कि वे लोगों को विदा करें और उन्हें विदा करके पहार पर प्रार्थना करने को गया और जब सांज हुई तो नाओ जील के बीच में थी और वे अकेला भूमी पर था और जब उसने देखा कि वे खेते खेते खबरा गए हैं क्योंकि हवा उनके विरुद्ध थी तो रात के चौथे पहर के निकट वे जील पर चलते हुए उनके पास आया और उनसे आगे निकल जाना चाहता था परंतो उन्होंने उसे जील पर चलते देखकर समझा कि भूत है और चिला उठे क्योंकि सब उसे देखकर घबरा गए थे पर उसने तुरंत उनसे बाते की और कहा धालस बांधो मैं हूँ दरोमत तब वे उनके पास नाओ पर आया और हवा थम गई और वे बहुती आश्चर करने लगे क्योंकि वे उन रोटियों के विश्य में न समझे थे परंतो उनके मन कठोर हो गए थे और वे पार उतर कर गन्ने सरत में पहुँचे और नाओ घाट पर लगाई और जब वे नाओ पर से उतरे तो लोग तुरंत उसको पहचान कर आसपास के सारे देश में दोड कर जहां जहां समाचार पाया कि वे है वहां वहां लिये फिरे और जहां कहीं वे गाओं नगरों या बस्तियों में जाता था तो लोग बिमानों को बजारों में रखकर उससे बिंती करते थे कि वे उन्हें अपने वस्त्र के आचल ही को छू लेने दे और जितने उसे छूत उसके पास इखटे हुए और उन्होंने उसके कई एक जेलों को अशुध अर्थात बिना हाथ थोय रोटी खाते देखा क्योंकि फरीसी और सब यहुदी पुरुनियों के रीती पर चलते हैं और जब तक भली भाती हाथ नहीं धो लेते तब तक नहीं खाते और बजार से आकर जब तक सनान नहीं कर लेते तब तक नहीं खाते और बहुत सी और बाते हैं जो उनके पास मानने के लिए पहुचाई गई है जैसे कटोरों और लोटों और तामबे के बरतनों को धोना मांजना इसलिए उन फरीसियों और शास्त्रियों ने उससे पूचा कि तेरे चेले क्यों पुरीनियों की रीती पर नहीं चलते और बिना हाथ धोय रोटी खाते हैं उसने उनसे कहा कि अशाया ने तुम कपटियों के विश्य में बहुत ठीक भविश द्वानी की जैसा लिखा है कि ये लोग होटों से तो मेरा आदर करते हैं पर उनका मन मुझ से दूर रहता है और वे व्यर्थ मेरी उपास न करते हैं क्योंकि मनुश्यों की आग्याओं को धर्मोपदेश करके सिखाते हैं क्योंकि तुम परमेश्वर की आग्या को टाल कर मनिश्यों की रीतियों को मानते हो और उसने उन से कहा तुम अपनी रीतियों को मानने के लिए परमेश्वर की आग्या कैसी अच्छी तरह टाल देते हो क्योंकि मूसा ने कहा है कि अपने पिता और अपनी माता का आदर कर और जो कोई पिता वा माता को बुरा कहे वे अवश्य मार डाला जाए फरंतो तुम कहते हो कि यदि कोई अपने पिता वा माता से कहे कि जो कुछ तुझे मुझसे लाब पहुँच सकता था वे कुर्बान अर्था संकल्प हो चुका तो तुम उसको उसके पिता वा उसकी माता की सेवा करने नहीं देते इस प्रकार तुम अपनी रीतियों से जिन्हें तुमने ठहराया है परमेश्वर का वचन टाल देते हो और ऐसे ऐसे बहुत से काम करते हो और उसने लोगों को अपने पास बुला कर उनसे कहा तुम सब मेरी सुनो और समझो ऐसी तु कोई वस्तु नहीं जो मनुष में बाहर से समा कर अशुद करे परंतु जो वस्तु में मनुष के भीतर से निकलती हैं वे ही उसे अशुद करती हैं यदि किसी के सुनने के कान हो तो सुन ले जब वे भीड के पास से घर में गया तो उसके चेलों ने इस द्रश्टान्त के विश्य में उससे पूछा उसने उनसे कहा क्या तुम भी ऐसा ना समझो क्या तुम नहीं समझते कि जो वस्तु बाहर से मनुष के भीतर जाती है वे उसे अशुद नहीं कर सकती क्योंकि वे उसके मन में नहीं परंतु पेट में जाती है और संडास में निकल जाती है यह कहकर उसने सब भोजन वस्तु को शुद धराया फिर उसने कहा जो मनुष में से निकलता है वही मनुष को अशुद करता है क्योंकि भीतर से अर्थात मनुष के मन से बुरी बुरी जिन्ता, व्यविचार, चोरी, हत्या, परस्त्री गमन, लोब, दुष्टता, छल, लुच्पन, कुदरश्टी, निंदा, अभिमान और मुर्खता निकलती है ये सब बुरी बातें भीतर ही से निकलती है और मनुष को अशुद करती है फिर वे वहां से उठकर सूर और सैदा के देशों में आया और एक घर में गया और चाहता था कि कोई न जाने परंतु वे छिप न सका और तुरंत एक स्त्री जिसकी छोटी बेटी में अशुद आत्मा थी उसकी चचा सुनकर आई और उसके पाओं पर गिरी यह यूनानी और सरुफीनी की जाती की थी और उसने उससे बिंती की की मेरी बेटी में से दुष्टात्मा निकाल दे उसने उससे कहा पहले लड़कों को तुर्प धोने दे क्योंकि लड़कों की रोटी लेकर कुत्तों के आगे डालना उचित नहीं है उसने उसको उत्तर दिया कि सच है प्रभू तो भी कुत्ते भी तो मेच के नीचे बालकों की रोटी का चूर चार खा लेते हैं उसने उससे कहा इस बात के कारण चली जा दुश्टात्मा तेरी बेटी में से निकल गई है और उसने अपने घर आकर देखा कि लड़की खाट पर पड़ी है और दुश्टात्मा निकल गई है फिर वे सूर और सैदा के देशों से निकल कर दिक पुलिस देश से होता हुआ गलील की जील पर पहुंचा और लोगों ने एक बहरे को जो हकला भी था उसके पास लाकर उससे बिंती की कि वे अपना हाथ उस पर रखे तब वे उसको फीड से अलग ले गया और अपनी उंगलि अर्थात खुल जा और उसके कान खुल गए और उसकी जीब की गांट भी खुल गई और वे साफ साफ बोलने लगा तब उसने उन्हें चिताया कि किसी से ना कहना परंतु जितना उसने उन्हें चिताया उतना ही वे और परचार करने लगे और वे बहुती आश्चर में होकर कहने लगे उसने जो कुछ किया सब अच्छा किया है वह भेरों को सुनने की और गूंगों को बोलने की शक्ति देता है मरकुस रचित सुसमचार आठवा अध्याए उन दिनों में जब फिर बड़ी भीड इखटी हुई और उनके पास कुछ खाने को न था तो उसने अपने चेलों को पास बुला कर उनसे कहा मुझे इस भीड पर तरस आता है क्योंकि ये तीन दिन से बराबर मेरे साथ हैं और उनके पास कुछ भी खाने को नहीं यदि मैं उन्हें भूका घर भेज दू तो मार्ग में ठक कर रह जाएंगे क्योंकि इन में से कोई कोई दूर से आए हैं उसके चेलों ने उसको उतर दिया कि यहां जंगल में इतनी रोटी कोई कहां से लाए कि ये तरुपतों हो उसने उनसे पूछा तुमारे पास रोटियां कितनी हैं उन्होंने कहा साथ तब उसने लोगों को घूमी पर बैठने की आगया दी और वे साथ रोटियां ली और धन्यवाद करके तोड़ी और अपने चेलों को देता गया कि वे उनकी आगे रखें और उन्होंने लोगों के आगे परोस दिया उनके पास और लोग चार हजार के लगभग थे और उसने उनको विदा किया और वे तुरंत अपने चेलों के साथ नाव पर चड़कर दल मनूता देश को चला गया फिर फरीसी निकल कर उससे वाद विवाद करने लगे और उसे जाचने के लिए उससे कोई स्वरगी चिन्ध मांगा उसने अपनी आत्मा में आह मार कर कहा इस समय के लोग क्यों चिन्ध ढूरते हैं मैं तुम से सच कहता हूँ कि इस समय के लोगों को कोई चिन्ध नहीं दिया जाएगा और वे उन्हें छोड़कर फिर नाव पर चड़ गया और पार चला गया और वे रोटी लेना भूल गये थे और नाव में उनके पास एक ही रोटी थी और उसने उन्हें चिताया कि देखो फरीसियों के खमीर और हेरोदेश के खमीर से चौकस रहो वे आपस में विचार करके कहने लगे कि हमारे पास तो रोटी नहीं है यह जानकर ईश्यों ने उनसे कहा तुम क्यों आपस में यह विचार कर रहे हो कि हमारे पास रोटी नहीं क्या अब तक नहीं जानते और नहीं समझते क्या तुम्हारा मन कठोर हो गया है क्या आखें रखते हुए भी नहीं देखते और कान रखते हुए भी नहीं सुनते और तुम्हें स्मरण नहीं कि जब मैंने पांच हजार के लिए पांच रोटी तोड़ी थी तो तुमने टुकडों की कितनी टोकरिया भरकर उठाई उन्होंने उससे कहा बारह टोकरिया और जब चार हजार के लिए साथ रोटी थी तो तुमने टुकडों के कितने टोकरे भरकर उठाए थे उन्होंने उससे कहा साथ टोकरे उसने उनसे कहा क्या तुम अब तक नहीं समझते और वे बेचस्यदा में आए और लोग एक अंधे को उसके पास ले आए और उससे बिंती की कि उसको छुए वे उस अंधे का हाथ पकड़कर उससे गाउं के बाहर ले गया और उसकी आँखों में धूपकर उस पर हाथ रखे और उससे पूछा क्या तू कुछ देखता है उसने आँख उठा कर कहा मैं मनुश्यों को देखता हूं क्योंकि वे मुझे चलते हुए दिखाई देते हैं जै देखने लगा और उसने उससे यह कहकर घर भेजा कि इस गाउं के भीतर पाउं भी न रखना यिश्यों और उसके चेले कैसरिया फिलिप्पी के गाउं में चले गए और मार्ग में उसने अपने चेलों से पूछा कि लोग मुझे क्या कहते हैं उन्होंने उत्तर दिया कि य पत्रस ने उसको उत्तर दिया तू मसी है तब उसने उन्हें चिता कर कहा कि मेरे विशे में यह किसी से ना कहना और वे उन्हें सिखाने लगा कि मनुश के पुत्र के लिए अवश्य है कि वे बहुत दुख उठाए और पुरनिये और महायाजक और शास्त्री उसे तुछ समझ कर मार डाले और वे तीन दिन के बाद जी उठे उसने यह बात उनसे साफ साफ कह दी इस पर पत्रस उसे अलग ले जाकर जड़कने लगा परंतु उसने फिर कर और अपने चेलों की और देखकर पत्रस को जड़क कर कहा कि हे शतान मेरे सामने से दूर हो क्योंकि तू परमेश्वर की बातों पर नहीं परंतु मनुश्यों की बातों पर मन लगाता है उसने भीड को अपने चेलों समेथ पास बुला कर उनसे कहा जो कोई मेरे पीछे आना चाहे वे अपने आपे से इंकार करे और अपना क्रूस उठा कर मेरे पीछे हो ले क्योंकि जो कोई अप एपने प्राण की हानी उठाए तो उसे क्या लाव होगा और मनुश अपने प्राण के बदले क्या देगा जो कोई इस विविचारी और पापी जाती के बीच मुझसे और मेरी बातों से लजाएगा मनुश का पुत्र भी जब वह पवित्र दूतों के साथ अपने पिटा की महिमा सहित आएगा तब उससे भी लजाएगा मर्कुस रचित सुसमचार नौवा अध्याय और उसने उनसे कहा मैं तुम से सच कहता हूँ कि जो यहां खड़े हैं उनमें से कोई कोई ऐसे हैं कि जब तक परमेशर के राजी को सामर्थ सहित आया हुआ न देख लें तब तक मृत्यू का स्वाद कदापी न चखेंगे छह दिन के बाद इश्यू ने पत्रस और याकूब और यहन्ना को साथ लिया और एकांत में किसी उचे पहाड़ पर ले गया और उनके सामने उसका रूप बदल गया और उसका वस्तर ऐसा चमकने लगा और यहां तक अती उजवल हुआ कि प्रत्वी पर कोई धोभी भी वैसा उजवल नहीं कर सकता और उन्हें मुसा के साथ एलिया दिखाई दिया और वे ईशु के साथ बातने करते थे इस पर पत्रस्त ने ईशु से कहा हे रभी हमारा यहां रहना अच्छा है इसलिए हम तीन मंडब बनाएं एक तेरे लिए एक मुसा के लिए और एक एलिया के लिए क्योंकि वे न जानता था कि क्या उत्तर दे इसलिए कि वे बहुत डर गए थे तब एक बादल ने उन्हें च्छा लिया और उस बादल में से यह शब निकला कि यह मेरा प्रिय पुत्र है उसकी सुनो तब उन्होंने एका एक चारों और द्रस्टी की और ईश्यू को छोड़ अपने साथ और किसी को न देखा पहाड से उतरते हुए उसने उन्हें आग्या दी कि जब तक मनुश का पुत्र मरे हुँ में से जी न उठे तब तक जो कुछ तुमने देखा है वे किसी से न कहना उन्होंने इस बात को स्मरन रखा और आपस में वाद विवाद करने लगे कि मरे हुँ में से जी उठने का क्या आर्थ है और उन्होंने उससे पूछा शास्त्री क्यों कहते हैं कि एलिया का पहले आनावश्य है उसने उन्हें उत्तर दिया कि एलिया सचमुच पहले आकर सब कुछ सुधारेगा कुछ चाहा उसके साथ किया और जब रह चेलों के पास आया तो देखा कि उनके चारों और बड़ी भीड लगी है और शास्त्री उनके साथ विवाद कर रहे हैं और उसे देखते ही सब बहुती आश्यर करने लगे और उसकी और दोड़ कर उसे नमस्कार किया उसने उनसे पूछा तुम इनसे क्या विवाद कर रहे हो भीड में से एक ने उसे उत्तर दिया कि हे गुरू मैं अपने पत्र को जिसमें गूंगी आत्मा समाई है तेरे पास लाया था जहां कहीं वे उसे पकड़ती है वहीं पटक देती है और वे मुह में फेन भर लाता और दांट पीसता और सूखता जाता है और मैंने तेरे चेलों से कहा था कि वे उसे निकाल दे परंत वे निकालना सके यह सुनकर उसने उनसे उत्तर देके कहा कि हे अवश्वासी लोगो मैं कब तक तुम्हारे साथ रहूँगा और कब तक तुम्हारी सहूँगा उसे मेरे पास लाओ तबे उसे उसके पास ले आये और जब उसने उसे देखा तो उस आत्मा ने तुरंत उसे मरोडा और वे भूमी पर गिरा और मुह से फेन भाते हुए लोटने लगा उसने उसके पिता से पूछा कि इसकी यह दशा कब से है उसने कहा बच्छपन से उसने इसे नाश करने के लिए कभी आग और कभी पानी में गिराया परन्तु यदी तु कुछ कर सके तो हम पर तरस खाकर हमारा उपकार कर इसने उससे कहा यदी तु कर सकता है यह क्या बात है विश्वास करने वाले के लिए सब कुछ हो सकता है बालक के पिता ने तुरंट गिड़गला कर कहा हे प्रभू मैं विश्वास करता हूँ मेरे अविश्वास का उपाय कर जब इसने देखा कि लोग दोड़ कर भीड लगा रहे हैं तो उसने अश्द आत्मा को यह कह कर डाटा कि हे गूंगी और भहीरी आत्मा मैं तुझे आग्या देता हूँ उसमें से निकल आ और उसमें फिर कभी प्रवेश न कर तब भेच लाकर और उसे बहुत मरोड कर निकल आई और बालक मरा हुआ सा हो गया यहां तक कि बहुत लोग कहने लगे कि वह मर गया परंतु ईश्य ने उसका हाथ पकड़के उसे उठाया और वह खड़ा हो गया जब वह घर में आया तो उसके चेलों ने एकांत ने उससे पूछा हम उसे क्यों न निकाल सके उसने उनसे कहा कि यह जाती बिना प्रार्थना किसी और उपाय से निकल नहीं सकती फिर वे वहां से चले और गलील में होकर जा रहे थे और वह नहीं चाहता था कि कोई जाने क्योंकि वे अपने चेलों को उपदेश देता और उनसे कहता था कि मनुश का पुत्र मनुश्यों के हाथ में पकड़वाया जाएगा और वे उससे मार डालेंगे और वे मरने के तीन दिन बाद जी उठेगा पर यह बात उनकी समझ में नहीं आई और वे उससे पूशने से डरते थे फिर वे कफरनहूम में आए और घर में आकर उसने उनसे पूचा कि रास्ते में तुम किस बात पर विवाद करते थे वे चुप रहे क्योंकि मार्ग में उन्होंने आपस में यह वाद विवाद किया था कि हम मेंसे बड़ा कौन है तब उसने बैठ कर बारों को बलाया और उनसे कहा यदि कोई बड़ा होना चाहे तो सबसे छोटा और सबका सेवक बने और उसने एक बालक को लेकर उनके बीच में ख़़ा किया और उसे गोद में लेकर उनसे कहा जो कोई मेरे नाम से ऐसे बालकों में से किसी एक को भी ग्रहन करता है वे मुझे ग्रहन करता है और जो कोई मुझे ग्रहन करता है वे मुझे नहीं बरन मेरे भेजने वाले को ग्रहन करता है तब यहन्ना ने उससे कहा, हे गुरू, हमने एक मनुश को तेरे नाम से दुश्टात्माओं को निकालते देखा, और हम उससे मना करने लगे, क्योंकि वे हमारे पीछे नहीं हो लेता था। यिशु ने कहा उसको मत मना करो क्योंकि ऐसा कोई नहीं जो मेरे नाम से सामर्थ का काम करे और जल्दी से मुझे बुरा कह सके क्योंकि जो हमारे विरोध में नहीं वे हमारी और है जो कोई एक अटोरा पानी तुम्हें इसलिए पिलाए कि तुम मसीह के हो तो मैं तुम से सच कहता हूँ कि वे अपना प्रतिफल किसी रीती से नखोएगा पर जो कोई इन छोटों में से जो मुझे पर विश्वास करते हैं किसी को ठोकर खिलाए तो उसके लिए भला यह है कि एक बड़ी चक्की का बात उसके गले में लटकाया जाए और वह समुद में डाल दिया जाए यदि तेरा हाथ तुझे ठोकर खिलाए तो उससे काट डाल टुंडा होकर जीवन में प्रवेश करना तेरे लिए इससे भला है कि दो हाथ रहते हुए नरक के बीच उस आग में डाला जाए जो कभी बुझने की नहीं और यदि तेरा पाउं तुझे ठोकर खिलाए तो उससे काट डाल लंगला होकर जीवन में प्रवेश करना तेरे लिए इससे भला है कि दो पाउं रहते हुए नरक में डाला जाए जहां उनका कीड़ा नहीं मरता और आग नहीं भुझती क्योंकि हर एक जन आग से नमकीन किया जाएगा नमक अच्छा है पर यदि नमक की नमकीनी जाती रहे तो उससे किस से स्वादित करोगे अपने में नमक रखो और आपस में मेल मिलापसित मरकुस रचित सुसमचार दस्वा अध्याए फिर वे वहां से उठकर यहुदिया के सिवानों में और यर्दन के पार आया और भीड उसके पास फिर इखटी हो गई और वे अपनी रीती के उनुसार उन्हें फिर उपदेश देने लगा तब फरिसियों ने उसके पास आकर उसकी परिक्षा करने को उससे पूचा क्या यह उचित है कि पुरुष अपनी पतनी को त्यागे उसने उनको उत्तर दिया कि मूसा ने तुम्हें क्या आग्या दी है उन्होंने कहा मूसा ने त्याग पत्र लिखने और त्यागने की आग्या दी है हीशु ने उनसे कहा कि तुम्हारे मन की कठोरता के कारण उसने तुम्हारे लिए यह आग्या लिखी पर स्रश्टी के आरम से परमेश्वन ने नर और नारी करके उनको बनाया है इस कारण मनुष्य अपने मातर पिता से अलग होकर अपनी पत्नी के साथ रहेगा और वे दोनों एक तन होंगे इसलिए वे अब दो नहीं पर एक तन है इसलिए जिसे परमेश्वन ने जोड़ा है उसे मनुष्य अलग ना करे और घर में चेलों ने इसके विशे में उससे फिर पूछा उसने उनसे कहा जो कोई अपनी पत्नी को त्याग कर दूसरी से ब्याह करे तो वे उस पहिली के विरोध में व्यविचार करता है और यदि पत्नी अपने पती को छोड़ कर दूसरे से ब्याह करे तो वे विविचार करती है फिर लोग बालकों को उसके पास लाने लगे कि वे उन पर हात रखे पर चेलों ने उनको डाटा इश्यू ने यह देख कृध होकर उनसे कहा बालकों को मेरे पास आने दो और उन्हें मना न करो क्योंकि परमेश्वण का राज ऐसो ही का है मैं तुम से सच कहता हूँ कि जो कोई परमेश्वण के राज को बालक की नाई ग्रहन न करे वे उसमें कभी प्रवेश करने न पाएगा और उसने उन्हें गोद में लिया और उन पर हाथ रखकर उन्हें आशीश दी और जब वे निकल कर मार्ग में जाता था तो एक मनुष उसके पास दोड़ता हुआ आया और उसके आगे घुटने टेक कर उससे पूछा हे उत्तम गुरू अनंत जीवन का अधिकारी होने के लिए मैं क्या करूँ इश्रू ने उससे कहा तू मुझे उत्तम क्यों कहता है कोई उत्तम नहीं केवल एक अर्थात परमेश्वर तू आग्याओं को तो जानता है हत्या न करना, व्यविचार न करना, चोरी न करना, जूटी गवाही न देना, छल न करना, अपने पिता और अपनी मादा का आदर करना उसने उससे कहा हे गुरू, इन सब को मैं लड़कपन से मानता आया हूँ इश्रू ने उस पर द्रस्टी करके उससे प्रेम किया और उससे कहा, तुझ में एक बात की घटी है, जा, जो कुछ तेरा है उससे बेच कर कंगालों को दे, और तुझे स्वर्ग में धन मिलेगा, और आकर मेरे पीछे हो ले इस बात से उसके चहरे पर उदासी छा गई, और वह शोक करता हुआ चला गया, क्योंकि वह बहुत धनी था इश्रू ने चारों और देखकर अपने चेलों से कहा, धनवानों को परमेशर के राज में प्रवेश करना कैसा कठिन है चेले उसकी बातों से अचम्बित हुए, इस पर इश्रू ने फिर उनको उत्तर दिया हे बाल को, जो धन पर भरोसा रखते हैं, उनके लिए परमेशर के राज में प्रवेश करना कैसा कठिन है परमेशर के राज में धनवान के प्रवेश करने से उंट का सुई के नाके में से निकल जाना सहज है वे बहुत ही चकित होकर आपस में कहने लगे, तो फिर किसका उधार हो सकता है इश्व ने उनकी ओर देखकर कहा, मनुश्यों से तो यह नहीं हो सकता, परंतु परमेशर से हो सकता है क्योंकि परमेशर से सब कुछ हो सकता है पत्रस उससे कहने लगा, कि देख, हम तो सब कुछ छोड़कर तेरे पीछे हो लिये है ईशु ने कहा मैं तुम से सच कहता हूँ कि ऐसा कोई नहीं जिसने मेरे और सुसमचार के लिए घर या भाईयों या भहिनों या माता या पिता या लड़के बालों या खेतों को छोड़ दिया हो और अब इस समय सो गुणा न पाए घरों और भाईयों और भहिनों और माताओं और लड़के बालों और खेतों को परुपद्रों के साथ और परलोक में अनंत जीवन पर भहुतेरे जो पहले हैं पिछले होंगे और जो पिछले हैं वे पहले होंगे और वे यरुश्लेम को जाते हुए मार्ग में थे और ये शुव उनके आगे-ागे जा रहा था और वे अचंभा करने लगे और जो उसके पीछे-पीछे चलते थे डरने लगे तब वे फिर उन बारहों को लेकर उनसे वे बाते करने लगा जो उस पर आने वाली थी कि देखो हम यरुशलेम को जाते हैं और मनुश का पुत्र महायाजकों और शास्त्रियों के हाथ पकड़वाया जाएगा और वे उसको घात के योगे ठराएंगे और अन्य जातियों के हाथ में सौपेंगे और वे उसको ठट्टों में उडाएंगे और उस पर थूकेंगे और उसे कोडे मारेंगे और उसे खात करेंगे और तीन दिन के बाद वह जी उठेगा तब जब्दी के पुत्र याकूब और यहनना ने उसके पास आकर कहा हे गुरू हम चाहते हैं कि जो कुछ हम तुछ से मांगे वही तु हमारे लिए करे उसने उनसे कहा तुम क्या चाहते हो कि मैं तुम्हारे लिए करूँ उन्होंने उससे कहा कि हमें यह दे कि तेरी महिमा में हमें से एक तेरे दाहिने और दूसरा तेरे बाएं बैठे गिश्यूने उनसे कहा तुम नहीं जानते कि क्या मांगते हो जो कटोरा मैं पीने पर हूँ क्या पी सकते हो और जो बबतिस्मा मैं लेने पर हूँ क्या ले सकते हो उन्होंने उससे कहा हमसे हो सकता है ईशु ने उनसे कहा जो कटोरा मैं पीने पर हूँ तुम प्योगे और जो बबतिस्मा मैं लेने पर हूँ उससे लोगे पर जिनके लिए तैयार किया गया है उन्हें छोड़ और किसी को अपने दाहिने और अपने बाएं बिठाना मेरा काम नहीं यह सुनकर दसों याकूब और युहनना पर रिसी आने लगे और ईशु ने उनको पास बुला कर उनसे कहा तुम जानते हो कि जो अन्य जातियों के हाकिम समझे जाते हैं वे उन पर प्रभुता करते हैं और उनमें जो बड़े हैं उन पर अधिकार जताते हैं पर तुम में ऐसा नहीं है बरन जो कोई तुम्में बड़ा होना चाहे वह तुम्हारा सेवक बने और जो कोई तुम्में प्रधान होना चाहे वह सब का दास बने क्योंकि मनुश्य का पुत्र इसलिए नहीं आया कि उसकी सेवा टहल की जाए पर इसलिए आया कि आप सेवा टहल करे और बहुतों की छोड़ोती के लिए अपना प्राण दे और वे यरीहों में आये और जब वेह और उसके चेले और एक बड़ी भीड यरीहों से निकलती थी तो तिमाई का पुत्र बरतिमाई एक अंधा भिखारी सड़क के किनारे बैठ था वे यह सुनकर की यीशू नासरी है पुकार पुकार कर कहने लगा कि हे दावुद की संतान यीशू मुझ पर दया कर बहुतों ने उसे डाटा की चुप रहे पर वे और भी पुकार रिल लगा कि हे दावुद की संतान मुझ पर दया कर तब यीशू ने ठैर कर कहा उसे बुलाओ और लोगों ने उस अंधे को बुलाकर उससे कहा धालस बांध उठ वह तुझे बुलाता है वह अपना कपला फेक कर शीघर उठा और ईशु के पास आया इस पर ईशु ने उससे कहा तू क्या चाहता है कि मैं तेरे लिए करूँ अंधे ने उससे कहा हे रबी यह है क कि मैं देखने लगू ईशु ने उससे कहा चला जा तेरे विश्वास ने तुझे चंगा कर दिया है वह तुरंत देखने लगा और मार्ग में उसके पीछे हो लिया मर्कुस प्रचित सुसमचार ग्यार्मा अध्याए जब वे एरुशलेम के निकट जैतून पहाड़ पर ब जिस पर कभी कोई नहीं चड़ा बंधा हुआ तुम्हें मिलेगा उसे खोल लाओ यदि तुमसे कोई पूछे यह क्यों करते हो तो कहना कि प्रभु को इसका प्रयोजन है और वे शीग्र उसे यहां भेज देगा उन्होंने जाकर उस बच्चे को बाहर द्वार के पास चौ उन्हें कहा था वैसा ही उनसे कह दिया तब उन्होंने उन्हें जाने दिया और उन्होंने बच्चे को इश्यू के पास लाकर उस पर अपने कपड़े डाले और वे उस पर बैठ गया और बहुतों ने अपने कपड़े मारग में बिच्छाए और और औरों ने खेतों में से दालियां काट काट कर फैला दी और जो उसके आगे आगे जाते और पीछे पीछे चले आते थे पुकार पुकार कर कहते जाते थे कि होशाना धन्य है वह जो प्रभू के नाम से आता है हमारे पिता दाउत का राज जो आ रहा है धन्य है आकाश में होशाना और वे यरुशलेम पहुचकर मंदिर में आया और चारों और सब वस्तों को देखकर बारहों के साथ बैतनिहा गया क्योंकि सांज हो गई थी दूसरे दिन जब वे बैतनिहा से निकले तो उसको भूक लगी और वे दूर से अंजीर का एक हरा पेड देखकर निकट गया कि क्या जाने उसमें कुछ पाए पर पत्तों को छोड़ कुछ न पाया क्योंकि फल का समय न था इस पर उसने उससे कहा अब से कोई तेरा फल कभी न खाए और उसके चेले सुन रहे थे फिर वे यरुशले में आए और वे मंदिर में गया और वहाँ जो लेन देन कर रहे थे उन्हें बाहर निकानने लगा और सर्राफों के पीड़े और कबूतर के बेचने वालों की चौकिया उलट दी और मंदिर में से होकर किसी को बरतन लेकर आने जाने न दिया और उपदेश करके उन से कहा क्या यह नहीं लिखा है कि मेरा घर सब जातियों के लिए प्रार्थना का घर कहलाएगा पर तुमने इसे डाकों की खो बना दी है यह सुनकर महायाजक और शास्त्री उसके नाश करने का अवसर ढूनने लगे क्योंकि उससे डरते थे इसलिए कि सब लोग उसके उपदेश से चकित होते थे और प्रती दिन सांज होते ही वे नगर से बाहर जाया करता था फिर भोर को जब वे उधर से जाते थे तो उन्होंने उस अंजीर के पेड को जड़ तक सूखा हुआ देखा पत्रस को यह बात स्पननाई और उसने उससे कहा हे रब्बी देख यह अंजीर का पेड जिसे तुने श्राप दिया था सूख गया है इश्योंने उसको उत्तर दिया कि परमेश्वर पर विश्वास रखो मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जो कोई इस पहाड से कहे कि तू उखड जा और समुद्र में जा पड और अपने मन में संधे ना करे बरन प्रतीती करे कि जो कहता हूँ वे हो जाएगा तो उसके लिए वही होगा इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ कि जो कुछ तुम परात्ना करके मांगो तो प्रतीती कर लो कि तुम्हें मिल गया और तुम्हारे लिए हो जाएगा और जब कभी तुम खड़े हुए परात्ना करते हो तो यदि तुम्हारे मन में किसी की और से कुछ विरोध हो तो ख्षमा करो इसलिए कि तुम्हारा स्वर्गी पिता भी तुम्हारे अपराद ख्षमा करे और यदि तुम्हारा पिता भी जो स्वर्ग में है तुम्हारा अपराद ख्षमा न करेगा वे फिर यरिशले में आए और जब वे मंदिन में टहल रहा था तो महायाजक और शास्त्री और पुरुनिये उसके पास आकर पूछने लगे कि तू ये काम किस अधिकार से करता है और ये अधिकार तुझे किस ने दिया है कि तू ये काम करे इशु ने उससे कहा मैं भी तुमसे एक बात पूछता हूँ मुझे उत्तर दो तो मैं तुम्हें बताऊंगा कि ये काम किस अधिकार से करता हूँ युहना का बप्तिस्मा क्या स्वर्ग की ओर से था वा मनुश्यों की ओर से था मुझे उत्तर दो तब वे आपस में विवात करने लगे कि यदी हम कहें स्वर्ग की ओर से तो वे कहेगा फिर तुमने उसकी प्रतीती क्यों नहीं की और यदि हम कहें मनुश्यों की ओर से तो लोगों का डर है क्योंकि सब जानते हैं कि योहनना सच्मुच भविश्य दखता है तो उन्होंने ईश्यों को उत्तर दिया कि हम नहीं जानते यिशु ने उनसे कहा मैं भी तुमको नहीं बताता कि ये काम किस अधिकार से करता हूँ मरकुस प्रचित सुसमचार बारवा अध्याय फिर वे द्रस्टांत में उनसे बाते करने लगा कि किसी मनुष ने दाख की बारी लगाई और उसके चारों और बाला बांधा और रस का कुंड खोदा और गुमट बनाया और किसानों को उसका खीका देकर परदेश चला गया फिर फल के मौसम में उसने किसानों के पास एक दास को भेजा कि किसान से दाख की बारी के फलों का भाग ले पर उन्होंने उसे पकड़ कर पीटा और छूचे हाथ लोटा दिया फिर उसने एक और दास को उनके पास भेजा और उन्होंने उसका सिर फोर डाला और उसका अपमान किया फिर उसने एक और को भेजा और उन्होंने उसे मार डाला तब उसने और भहुतों को भेजा उन में से उन्होंने कितनों को पीटा और कितनों को मार डाला अब एक ही रह गया था जो उसका प्रिय पुत्र था अंत में उसने उसे भी उनके पास यह सोच कर भेजा कि वे मेरे पुत्र का आदर करेंगे पर उन किसानों ने आपस में का यही तो वारिस है आओ हम उसे मार डाले तब मिरास हमारी हो जाएगी और उन्होंने उसे पकड़ कर मार डाला और दाख की बारी के बाहर फेक दिया इसलिए दाग की बारी का स्वामी क्या करेगा वह आकर उन किसानों को नाश करेगा और दाग की बारी औरों को दे देगा क्या तुमने पवित्र शास्तर में यह वचन नहीं पढ़ा कि जिस पत्थर को राज मिस्त्रियों ने निकम्मा ठहराया था वही कोने का सिरा हो गया पर वे लोगों से डरे और उसे छोड़ कर चले गए तब उन्होंने उसे बातों में फसाने के लिए कई एक फरीसियों और हेरोधियों को उसके पास भेजा और उन्होंने आकर उससे कहा हे गुरु हम जानते हैं कि तु सच्चा है और किसी की पर्वा नहीं करता क्योंकि तु मनुश्यों का मुह देखकर बातें नहीं करता परंतु परमिश्वर का मार्ग सच्चाई से बताता है तो क्या कैसर को कर देना उचित है की नहीं हम दे या ना दे उसने उनका कपट जानकर उनसे कहा मुझे क्यों परक्ते हो एक दिनार मेरे पास लाओ कि मैं देखू वे ले आए और उसने उनसे कहा यह मूर्ती और नाम किसका है उन्होंने कहा कैसर का इश्व ने उनसे कहा जो कैसर का है वे कैसर को और जो परमेश्वर का है परमेश्वर को दो तब वे उस पर बहुत अचंभा करने लगे फिर सदूक्यों ने भी जो कहते हैं कि मरे हुँ काजी उठना है ही नहीं उसके पास आकर उससे पूछा कि हे गुरु मुसा ने हमारे लिए लिखा है कि यदि किसी का भाई बिना संतान मर जाए और उसकी पत्नी रह जाए तो उसका भाई उसकी पत्नी को ब्याह ले और अपने भाई के लिए वन्श उत्पन करे साथ भाई थे पहला भाई ब्याह करके बिना संतान मर गया तब दूसरे भाई ने उस्त्री को ब्याह लिया और बिना संतान मर गया और वैसे ही तीसरे ने भी और सातों से संतान न हुई सब के पीछे वैस्त्री भी मर गई सो जी उठने पर वै उन में से किस की पत्नी होगी क्योंकि वैस सातों की पत्नी हो चुकी थी इश्व ने उन से कहा क्या तुम इस कारण से भूल में नहीं पड़े हो कि तुम ना तो बवित्र शास्तर ही को जानते हो और ना परमिश्वर की सामर्थ को क्योंकि जब में मरे हुओं में से जी उठंगे तो उनमें ब्याशारी ना होगी पर स्वर्ग में दूतों की नाई होंगे मरे हुओं के जी उठने के विश्य में क्या तुमने मुसा की पुस्तक में जाड़ी की कथा में नहीं पड़ा कि परमेश्वर ने उससे कहा मैं इब्रहीन का परमेश्वर और इसाहक का परमेश्वर और याकूब का परमेश्वर हूँ परमेश्वर मरे हुऊं का नहीं पर जीवतों का परमेश्वर है सो तुम बड़ी भूल में पड़े हो और शास्त्रियों में से एक ने आकर उन्हें विवाद करते सुना और यह जानकर कि उसने उन्हें अच्छी रीती से उतर दिया उससे पूछा सबसे मुख्य आग्या कौन सी है इश्व ने उसे उतर दिया सब आग्याओं में से यह मुख्य है हे इस्रायल सुन प्रभू हमारा परमेश्वर एक ही प्रभू है और तू प्रभू अपने परमेश्वर से अपने सारे मन से और अपने सारे प्राण से और अपनी सारी बुद्धी से और अपनी सारी शक्ती से प्रेम रखना और दूसरी यह है कि तू अपने पडोसी से अपने समान प्रेम रखना इससे बड़ी और कोई आग्या नहीं शास्त्री ने उससे कहा हे गुरू भूत्थीक तूने सच कहा कि वह एक ही है और उसे छोड़ और कोई नहीं और उससे सारे मन और सारी बुद्धी और सारे प्राण और सारी शक्ती के साथ प्रेम रखना और पडोसी से अपने समान प्रेम रखना सारे होमों और बलिदानों से बढ़कर है जब ईशु ने देखा कि उसने समझ से उत्तर दिया तो उससे कहा तू परमेश्वर के राज से दूर नहीं और किसी को फिर उससे कुछ पूछने का साहस न हुआ फिर ईशु ने मंदिर में उपदेश करते हुए यह कहा कि शास्त्री क्यों कर कहते हैं कि मसी दाउद का पुत्र है दाउद ने आप ही पवित्र आत्मा में होकर कहा है कि प्रभू ने मेरे प्रभू से कहा मेरे दहीने बैठ जब तक कि मैं तेरे बैरियों को तेरे पाउं की प उसने अपने उब्देश में उनसे कहा शास्त्रियों से चौकस रहो जो लंबे वस्तर पहने हुए फिरना और बाजारों में नमस्कार और आराधनालायों में मुख्य मुख्य आसन और जेवनारों में मुख्य मुख्य स्थान भी चाहते हैं वे विद्वाओं के घरों को खा जाते हैं और दिखाने के लिए बड़ी देर तक प्रातना करते रहते हैं ये अधिक दंड पाएंगे और वे मंदिर के भंडार के सामने बैट कर देख रहा था कि लोग मंदिर के भंडार में किस प्रकार पैसे डालते हैं और बहुत धनवानों ने बहुत कुछ डाला इतने में एक कंगाल विध्वा ने आकर दो दमणियां जो एक अधेले के बराबर होती हैं डाली तब उसने अपने चेलों को पास बुलाकर उनसे कहा मैं तुमसे सच कहता हूं कि मंदिर के भंडार में डालने वालों में से इस कंगाल विध्वा ने सबसे बढ़कर डाला है क्योंकि इसने अपनी घटी में से जो कुछ उसका था अर्थात अपनी सारी जीव का डाल दी है। मरकुस प्रचित सुसमचार तेरवा अध्याए जब मैं मंदिर से निकल रहा था तो उसके चेलों में से एक ने उससे कहा हे गुरू देख कैसे कैसे पत्थर और कैसे कैसे भवन है। ईशु ने उससे कहा क्या तुम ये बड़े बड़े भवन देखते हो यहाँ पत्थर पर पत्थर भी बचा ना रहेगा जो ढ़ाया न जाएगा। जब वे जैतून के पहाड पर मंदिर के सामने बैठा था तो पत्रस और याकूब और यहनना और अंद्रियास ने अलग जाकर उससे पूछा कि हमें बता कि ये बातें कब होंगी और जब ये सारे बातें पूरी होने पर होंगी उस समय का क्या चिन्ध होगा। इश्यू उनसे कहने लगा चौकस रहो कि कोई तुम्हें न भर्माए। भहुतेरे मेरे नाम से आकर कहेंगे कि मैं वही हूँ और भहुतों को भर्माएंगे और जब तुम लड़ाईयां और लड़ाईयों की चर्चा सुनो तो न घबराना क्योंकि इनका होना आवश्य है परंतु उस समय अंत न होगा क्योंकि जाती पर जाती और राज्य पर राज्य चड़ाई करेगा और हर कहीं भूइन डोल होंगे और अकाल पढ़ेंगे यह तो पिड़ाओं का आरंभ ही होगा। पर अवश्य है कि पहले सुसमचार सब जातियों में प्रचार किया जाए जब वे तुम्हें ले जाकर सौपेंगे तो पहले से चिंता न करना कि हम क्या कहेंगे पर जो कुछ तुम्हें उसी घड़ी बताया जाए वही कहना क्योंकि बोलने वाले तुम नहीं हो परंतु कारण सब लोग तुमसे बैर करेंगे पर जो अंत तक धीरज धरे रहेगा उसी का उध्धार होगा। सो जब तुम उस उजाडने वाली खड़ेंद वस्तू को जहां उचित नहीं वहां खड़ी देखो पढ़ने वाला समझ लें तब जो यहूदिया में हो वे पहाडों पर भाग जाएं जो कोठे पर हो वे अपने घर से कुछ लेने को नीचे न उतरे और न भीतर जाएं और जो किया करो कि है जाडे में ना हो क्योंकि वे दिन ऐसे क्लेश के होंगे कि स्रस्टी के आरम से जो परमेश्वने स्रजी है अब तक ना तो हुए और ना फिर कभी होंगे और यदि प्रभू इन दिनों को न घटाता तो कोई प्राणी भी न बचता परन्तु उन चुने जिनको उसने चुना है उन दिनों को घटाया उस समय यदि कोई तुमसे कहे देखो मसी यहां है या देखो वहां है तो प्रतीती ना करना क्योंकि जूटे मसी और जूटे भविश्य द्वक्ता उट ख़ले होंगे और चिन्ध और अद्भूत काम दिखाएंगे कि यदि हो स के तो चुने हुओं को भी भरमा दे पर तुम चौकस रहो देखो मैंने तुमें सब बातें पहले ही से कह दी है उन दिनों में उस क्लेश के बाद सूरज अंधेरा हो जाएगा और चांद प्रकाश न देगा और अकाश से तारा गण गिरने लगेंगे और अकाश की शक्तिय खिलाई जाएंगी तब लोग मनुश के पुत्र को बड़ी सामर्थ और महिमा के साथ बादलों में आते देखेंगे उस समय वह अपने दूतों को भेज कर प्रत्वी के इस छोड से आकाश की उस छोड तक चारों दिशा से अपने चुने हिवे लोगों को इखटे करेगा अंजीर के पेड से यह द्रश्टांत सीखो जब उसकी डाली कोमल हो जाते और पत्ते निकलने लगते हैं तो तुम जान लेते हो कि ग्रीश मकाल निकट है इसी रीती से जब तुम इन बातों को होते देखो तो जान लो कि वह निकट है बरंद द्वार ही पर है मैं तुम से सच कहता हूँ कि जब तक ये सब बातें न हो लेंगी तब तक यह लोग जाते न रहेंगे आकाश और प्रत्वी टल जाएंगे परंतु मेरी बातें कभी न टलेंगी उस दिन या उस खड़ी के विशे में कोई नहीं जानता ना स्वर्ग के दूद और ना पुत्र परंतु केवल पिता देखो जागते और प्रार्थना करते रहो क्योंकि तुम नहीं जानते कि वह समय कब आएगा यह उस मनुश्की सी दशा है जो परदेश जाते समय अपना घर छोड़ जाए और अपने दासों को अधिकार दे और हर एक को उसका काम जता दे और द्वारपाल को जागते रहने की आग्या दे इसलिए जागते रहो क्योंकि तुम नहीं जानते कि घर का स्वामी कब आएगा सांज को या आधिरात को या मुर्ग के बांग देने के समय या भोर को ऐसा नहो कि वह अचानक आकर तुमें सोते पाए और जो मैं तुम से कहता हूँ वही सब से कहता हूँ जागते रहो मरकुस रजित सुसमचार चवद्वा अंध्याय दो दिन के बाद फसह और अखमीरी रोटी का पर्ब होने वाला था और महायाजक और शास्त्री इस बात की खोज में थे कि उसे क्यों कर छल से पकड़ कर मार डालें परंतु कहते थे कि पर्ब के दिन नहीं कहीं ऐसा नहो कि लोगों में बलवा मचे जब वे बैतनिया में शमौन कोड़ी के घर बोजन करने बैठा हुआ था तब एक स्त्री संगमरमर के पात में जटा मांसी का भोमुल्य शुद्ध इत्र लेकर आई और पात्र तोड़ कर इत्र को उसके सिर पर उंडेला परंतु कोई-कोई अपने म पाता जा सकता था और वे उसको जड़कने लगे ईशु ने कहा उसे छोड़ दो उसे क्यों सताते हो उसने तो मेरे साथ भलाई की है कंगाल तुम्हारे साथ सदा रहते हैं और तुम जब चाहो तब उनसे भलाई कर सकते हो पर मैं तुम्हारे साथ सदा ना रहूंगा जो कि सारे जगत में जहां कहीं सुसमचार प्रचार किया जाएगा वहां उसके इस काम की चर्चा भी उसके स्मरण में की जाएगी। तब यहुदा इसकरियोती जो बारह में से एक था महायाजुकों के पास गया कि उसे उनके हाथ पकड़वा दे। वे यह सुनकर आनंदित हुए और उसको रुपिय देना स्विकार किया और यह अवसर ढूने लगा कि उसे किस प्रकार पकड़वा दे। अक्मीरी रोटी के पर्प के पहले दिन जिसमें वे फसे का बल्यदान करते थे उसके चेलों ने उससे पूछा तू कहां चाहता है कि हम जाकर तेरे लिए फसे खाने की तयारी करें। उसने अपने चेलों में से दो को यह कहकर भेजा कि नगर में जाओ और एक मनुष जल का घड़ा उठाए हुए तुम्हें मिलेगा उसके पीछे हो लेना। और वह जिस घर में जाए उस धर के स्वामी से कहना गुरू कहता है कि मेरी पाहुन शाला जिसमें मैं अपने चेलों के साथ फसे खाऊं कहां है। वह तुम्हें एक सजी सजाई और तयार की हुई बड़ी अटारी दिखा देगा वहां हमारे लिए तयारी करो। सो चेले निकलकर नगर में आयए और जैसा उसने उनसे कहा था वैसा ही पाया और फसेह तयार किया। जब सांज हुई तुम्हें बारहों के साथ आया और जब वे बैठे भोजन कर रहे थे। तो ईशु ने कहा मैं तुम से सच कहता हूँ कि तुम में से एक जो मेरे साथ भोजन कर रहा है मुझे पकडवाएगा उन पर उदासी छा गई और वे एक एक करके उससे कहने लगे क्या वे मैं हूँ उसने उनसे कहा वे बारहों में से एक है जो मेरे साथ धाली में हाथ डालता है क्योंकि मनुष्य का पुत्र तो जैसा उसके विश्य में लिखा है जाता ही है परंतु उस मनुष्य पर हाए जिसके द्वारा मनुष्य का पुत्र पकड़वाया जाता है यदि उस मनुष्य का जन्म ही न होता तो उसके लिए भला होता और जब वे खाही रहे थे तो उसने रोटी ली और आचीश मांग कर तोड़ी और उन्हें दी और कहा लो यह मेरी दे है फिर उसने कटोरा लेकर धन्नवाद किया और उन्हें दिया और उन सब ने उसमें से पिया और उसने उन से कहा यह वाचा का मेरा वहलोहु है जो भहुतों के लिए बहाया जाता है मैं तुम से सच कहता हूँ कि दाख का रस उस दिन तक फिर कभी न पियूँगा जब तक परमेश्वर के राज में नया न पियूँगा फिर वे भजन गाकर बाहर जैतुन के पहाड़ पर गए तब ईश्व ने उन से कहा तुम सब ठोकर खाओगे क्योंकि लिखा है कि मैं रखवाले को मारूंगा और भेड तित्तर बित्तर हो जाएंगी परंतु मैं अपने जी उठने के बाद तुम से पहले गलील को जाऊंगा पत्रस ने उससे कहा यदि सब ठोकर खाएं तो खाएं पर मैं ठोकर नहीं खाऊंगा इशु ने उससे कहा मैं तुझ से सच खहता हूँ कि आज ही इसी रात को मुर्गे के दो बार बांग देने से पहले तू तीन बार मुझ से मुकर जाएगा पर उसने और भी जोर दे कर कहा यदि मुझे तेरे साथ मरना भी पड़े तो भी तेरा इनकार कभी न करूँगा इसी प्रकार और सब ने भी कहा फिर वे गत्समने नाम एक जगह में आये और उसने अपने चेलों से कहा यहाँ बैठे रहो जब तक मैं प्रार्थना करूँ और वे पत्रस और याकुब और यहन्ना को अपने साथ ले गया और बहुत ही अधीर और व्याकुल होने लगा और उनसे कहा मेरा मन बहुत उदास है यहाँ तक कि मैं मरने पर हूँ तुम यहाँ ठैरो और जागते रहो और वे थोड़ा आगे बढ़ा और भूमी पर गिर कर प्रार्थना करने लगा कि यदि हो सके तो यह घड़ी मुझ पर से टल जाए और कहा हे अब्बा हे पिठा तुझ से सब कुछ हो सकता है इस कटोरे को मेरे पास से हटा ले तो भी जैसा मैं चाहता हूँ वैसा नहीं पर जो तू चाहता है वही हो फिर वह आया और उन्हें सोते पाकर पत्रस से कहा हे शमौन तू सो रहा है क्या तू एक घड़ी भी न जाग सका जागते और प्रार्थना करते रहो कि तुम परिक्षा में न पड़ो आत्मा तू तयार है पर शरीर दुर्बल है और वह फिर चला गया और वही बात कहकर प् जानते थे कि उसे क्या उत्तर दे फिर तीसरी बार आकर उन्हें से कहा अब सोते रहो और विश्राम करो बस खड़ी आप हुची देखो मनुष का पुत्र पापियों के हाथ पकड़वाया जाता है उठो चले देखो मेरा पकड़वाने वाला निकट आप हुचा है वह यह क पुर्णियों की ओर से एक बड़ी भीड तलवारें और लाठियां लिये हुए तुरंत आप हुची और उसके पकड़वाने वाले ने उन्हें यह पता दिया था कि जिसको मैं चुमूँ वही है उसे पकड़कर यतन से ले जाना और वह आया और तुरंत उसके पास जाकर कह हे रबी और उसको बहुत चुमा तब उन्होंने उस पर हाथ डालकर उसे पकड़ लिया उन में से जो पास खड़े थे एक ने तलवार खीच कर महयाजक के दास पर चलाई और उसका कान उड़ा दिया ईशु ने उनसे कहा क्या तुम डाकु जानकर मेरे पकड़ने के लिए तलवारें और लाठियां लेकर निकले हो मैं तो हर दिन मंदिर में तुम्हारे साथ रहकर उपदेश दिया करता था और तब तुमने मुझे ना पकड़ा परन्तु यह इसलिए हुआ है कि पवित्र शास्त्र की बातें पूरी हो इस पर सब चेले उसे छोड़कर भाग गए और एक जवान अपनी नंगी देह पर चादर उड़े हुए उसके पीछे हो लिया और लोगों ने उसे पकड़ा पर वे चादर छोड़कर नंगा भाग गया फिर वे ईशु को महायाजक के पास ले गए और सब महायाजक और पुरनिये और शास्त्री उसके इहां इखटे हो गये पत्रस दूर ही दूर से उसके पीछे पीछे महायाजक के आंगन के भीतर तक गया और प्यादों के साथ बैठ कर आग तापने लगा महायाजक और सारी महासभा इशु के मार डालने के लिए उसके विरोध में गवाही की खोज में थे पर ना मिली क्योंकि बहुतेरे उसके विरोध में जूटी गवाही दे रहे थे पर उनकी गवाही एक सी न थी तब कित्मों ने उठकर उस पर यह जूटी गवाही दी कि हमने इसे यह कहते सुना है कि मैं इस हाथ के बनाहिवे मंदिर को धा दूँगा और तीन दिन में दूसरा बनाऊंगा जो हाथ से न बना हो इस पर भी उनकी गवाही एक सी न निकली तब महायाजक ने बीच में खड़े होकर यिशू से पूछा कि तू कोई उत्तर नहीं देता ये लोग तेरे विरोध में क्या गवाही देते हैं परन्तु वैं मौन साधे रहा और कुछ उत्तर न दिया महायाजक ने उससे फिर पूछा क्या तो उस परम धन्ने का पुत्र मसीह है इशू ने कहा हाँ मैं हूँ और तुम मनुष के पुत्र को सर्वशक्ति मान की दाइनी ओर बैठे और अकाश के बादलों के साथ आते देखोगे तब महायाजक ने अपने वस्तर फार कर कहा अब हमें गवाहों का और क्या प्रयोजन है तुमने यह निंदा सुनी तुम्हारी क्या राय है उन सब ने कहा यह वद के योग्य है तब कोई तो उस पर थूपने और कोई उसका मुह धापने और उसे घूसे मारने और उससे कहन लगे कि भविश्यद्वानी कर और प्यादों ने उसे लेकर थपड मारे। जब पत्रस नीचे आंगन में था तो महायाजक की लॉंडियों में से एक वहाँ आई और पत्रस को आग तापते देखकर उस पर टक-टकी लगा कर देखा और कहने लगी तू भी तो उस नास्री प्योडी में गया और मुर्गे ने बांग दी वह लॉंडि उसे देखकर उनसे जो पास खड़े थे फिर कहने लगी यह उनमें से एक है परंतु वह फिर मुकर गया और थोड़ी देर बाद उन्होंने जो पास खड़े थे फिर पत्रस से कहा निश्चे तू उनमें से एक है क्योंकि तू गलीली भी है तब वै धिकार देने और शपत खाने लगा कि मैं उस मनुष को जिसकी तुम चर्चा करते हो नहीं जानता तब तुरंथ दूसरी बार मुर्ग ने बांग दी पतरस को वह बात जो इश्य ने उससे कही थी स्मरण आई कि मुर्ग के दो बार बांग देने से पहने तु तीन बार मेरा मर्कुस रचित सुसमचार पंदरवह अध्याय और भोर होते ही तुरंथ महायाजकों और पुर्णियों और शास्त्रियों ने वरंद सारी महासभाने सलहा करके इश्य को बनवाया और उसे ले जाकर पिलातुस के हाथ सौप दिया और पिलातुस ने उससे पूछा क्या तु यहुदियों का राजा है उसने उसको उत्तर दिया कि तु आप ही कह रहा है और महायाजक उस पर बहुत बातों का दोश लगा रहे थे पिलातुस ने उससे फिर पूछा क्या तु कुछ उत्तर नहीं देता देख ये तुछ पर कि किसी एक बंधवे को जिसे वे चायते थे उन के लिए छोड़ दिया करता था और बरबा नाम का एक मनुश उन बलवाईयों के साथ बंधवा था जिन्होंने बलवे में हत्या की थी और भीड ऊपर जाकर उससे बिंती करने लगी कि जैसा तु हमारे लिए करता आया है वैसा ही कर पिलातूस ने उनको यह उत्तर दिया क्या तुम चाहते हो कि मैं तुम्हारे लिए यहुदियों के राजा को छोड़ दू क्योंकि मैं जानता था कि महायाजुकों ने उसे डाह से पकड़वाया था परन्तु महायाजुकों ने लोगों को उभारा कि वह बरबा ही को उनक पूछा तो जिसे तुम यहोदियों का राजा कहते हो उसको मैं क्या करूँ वे फिर चिलाए कि उसे क्रूस पर चढ़ा दे। प्रितर के आंगन में ले गए जो प्रिटोरियन कहलाता है और सारी पलतन को बुला लाए और उन्होंने उसे बैजनी वस्त पहनाया और कांटों का मुकुट गूद कर उसके सिर पर रखा और यह कहकर उसे नमस्कार करने लगे कि हे यहुदियों के राजा नमस्कार और वे उस उसके सिर पर सरकंडे मारते और उस पर थूपते और घुटने टेक कर उसे प्रणाम करते रहे और जब वे उसका ठटा कर चुके तो उस पर से बैंजनी वस्त उतार कर उसी के कपड़े पहनाए और तब उसे क्रूस पर चढ़ाने के लिए बाहर ले गए और सिकंदर और क्रूस उठा ले चले और वे उसे गुलगता नाम जगह पर जिसका अर्थ खोपडी की जगह है लाए और उसे मुर मिला हुआ दाखरस देने लगे परंतु उसने नहीं लिया तब उन्होंने उसको क्रूस पर चढ़ाया और उसके कपड़ों पर चिठिया डाल कर कि किसको क्या मिले उन्हें बांट लिया और पहर दिन चढ़ा था जब उन्होंने उसको क्रूस पर चढ़ाया और उसका दोश पत्र लिखकर उसके उपर लगा दिया गया कि यहोदियों का राजा और उन्होंने उसके साथ दो डाकू एक उसकी दाहिनी और एक उसकी बाई और क्रूस पर चढ़ाए तब धर्म शास्त्र का वह वचन कि वह अपराधियों के संग गिना गया पूरा हुआ और मार्ग में जाने वाले सिर हिला हिला कर और यह कहकर उसकी निंदा करते थे कि वाह मंदिर के ढाने वाले और तीन दिन में बनाने वाले कुरूस पर से उतर कर अपने आपको बचा ले इसी रीती से माहयाजक भी शास्त्रियों समेत आपस में ठटे से कहते थे कि इसने औरों को बचाया और अपने को नहीं बचा सकता इसराइल का राजा मसी अब कुरूस पर से उतर आए कि हम देख कर विश्वास करें और जो उसके साथ कुरूसों पर चढ़ाए गए थे वे भी उसकी निंदा करते थे और दोपैर होने पर सारे देश में अंध्यारा चागया और तीसरे पहर तक रहा तीसरे पहर ईश्यू ने बड़े शब्द से पुकार कर कहा इलोई इलोई लमा शबक्तनी जिसका अर्थ यह है हे मेरे परमेश्वर हे मेरे परमेश्वर तूने मुझे क्यों छोड़ दिया जो पास ख़़े थे उन में से कितनों ने यह सुनकर कहा देखो यह एलिया को पुकारता है और एक ने दोड़कर इस पंच को सिरके में डुबोया और सरकंडे पर रखकर उसे चुसाया और कहा ठहर जाओ देखें कि एलिया उसे उतारने के लिए आता है कि नहीं तब इशुने बड़े शब्द से चिला कर प्राण छोड़ दिये और मंदिर का परदा उपर से नीचे तक फटकर दो टुकले हो गया जो सुबेदार उसके सामने ख़़ा था जब उसे यू चिला कर प्राण छोड़ते हुए देखा तो उसने कहा सचमुच यह मनुष्य परमे इश्वर का पुत्र था कई स्त्रियां भी दूर से देख रही थी उन में मरियम अग्दलीनी और छोटे याकुब की और योसेस की माता मरियम और शलोमी थी जब वे गलील में था तो ये उसके पीछे हो लेती थी और उसकी सिवा टहल किया करती थी और और भी भौच स्त्रि पहले होता है अर्मतिया का रहने वाला यूसफ आया जो प्रतिष्ठित मंत्री और आप भी परमेश्वर के राजी की बाट जोहता था वहियाओ करके पिलातुस के पास गया और ये शु की लोथ मांगी पिलातुस ने आश्चर कि वह इतना शीघर मर गया और सुबेदार को बुला कर पूछा कि क्या उसको मरे हुए देर हुई तो जब सुबेदार के द्वारा हाल जान लिया तो लोथ यूसफ को दिला दी तब उसने एक पटली चादर मोली और लोथ को उतार कर उस चादर में लपेटा और एक कबर में जो चट्टान में खोदी गई थी रखा और कबर के द्वार पर एक पत्थर रुणका दिया और मरिया मग्दलीनी और योसेस की माता मरियम देख रही थी कि वै कहा रखा गया है मरकुस प्रचित सुसमचार सोलवा अत्याय जब सब्त का दिन बीट गया तो मरियम अग्दलीनी और याकूब की माता मरियम और शलोमी ने सुगंधित वस्तुवे मोन ली की आकर उस पर मले और सब्ताह के पहले दिन बड़ी भोर जब सूरज निकला ही था वे कबर पर आई और आपस में कहती थी कि हमारे लिए कबर के द्वार पर से पत्थर कौन नड़काएगा जब उन्होंने आँक उठाई तो देखा कि पत्थर लुडका हुआ है क्योंकि वे बहुत ही बड़ा था और कबर के भीतर जाकर उन्होंने एक जवान को श्वेत वस्त्र पहिने हुए दाहिनी और बैटे देखा और बहुत चकित हुई उसने उनसे कहा चकित मत हो तुम ईशुनासरी को जो कुरूस पर चढ़ाया गया था धोरती हो वे जी उठा है यहां नहीं है देखो यही वह स्थान है जहां उन्होंने उसे रखा था परन्तु तुम जाओ और उसके चेलों और पत्रस से कहो कि वह तुम से पहले गलील को जाएगा जैसा उसने तुमसे खा था तुम वहीं उसे देखोगे और वे निकल कर कबर से भाग गई क्योंकि कपकपी और घबराहट उन पर च्छा गई थी और उन्होंने किसी से कुछ ना कहा क्योंकि डरती थी सप्ताह के पहले दिन भोर होते ही वह जी उठकर पहले पहल मरियम मगदलीनी को जिसमें से उसने साथ गुष्टात्माएं निकाली थी दिखाई दिया उसने जाकर उसके साथियों को जो शोक में डूबे हुए थे और रो रहे थे समाचार दिया और उन्होंने यह सुनकर कि वह जीवित है और उसने उसे देखा है प्रतीती नकी इसके बाद वह दूसरे रूप में उन्में से दो को जब वे गाउं की ओर जा रहे थे दिखाई दिया उन्होंने भी जाकर औरों को समाचार दिया परन्तु उन्होंने उनकी भी प्रतीती नकी पीछे वह उन ग्यारहों को भी जब वे भोजन करने बैटे थे दिखाई दिया और उनके अविश्वास और मन की कठोरता पर उलाहना दिया क्योंकि जिन्होंने उसके जी उठने के बाद उसे देखा था इन्होंने उनकी प्रतीती न की थी और उसने उनसे कहा तुम सारे जगत में जाकर सारी स्रश्टी के लोगों को सुसमचार परचार करो जो विश्वास करे और बप्तिस्मा ले उसी का उधार होगा परंतु जो विश्वास न करेगा वह दोशी ठहराया जाएगा और विश्वास करने वालों में ये चिन्ह होंगे कि वे मेरे नाम से दुष्टात्माओं को निकालेंगे नई नई भाशा बोलेंगे सापों को उठ और यदि वे नाशक वस्तु भी पी जाएं तो भी उनकी कुछ हानी न होगी वे बिमारों पर हाथ रखेंगे और वे चंगे हो जाएंगे निदान प्रभु इश्वु उनसे बाते करने के बाद स्वर्ग पर उठा लिया गया और परमेश्वर की दाहिनी ओर बैठ गया और उन्हों ने निकल कर हर जगह परचार किया और प्रभु उनके साथ काम करता रहा और उन चिन्हों के द्वारा जो साथ साथ होते थे वचन को ग्रण करता रहा आमीन